गुद मरिंग स्टूडा, I am standard first में सबजेक एनवी है, एनवी में आगे का लेसन देखेंगे आगे का ये लेसन में वाटर के पारे में पड़ाई करेंगे वाटर, वाटर किसको बोलते हैं? पानी को बोलते हैं बारिस में से मिलती है, बारिस गीरेगा वो पानी अपने को underground में जाता है, दर्ती पे जाता है, वो जमाओ जाती है वागा, उससे अपन मोटर सब लगा के निकाल के यूज करते है नई तो बारिस का पानी तलाब रेता है, उसी में जमाओ जाती है नदी में जमाओ जाती है, वो पानी फिर अपने को यूज करने को मिलता है, no one can survive without water, पानी के विना कोई जी नहीं सकते है, every plant, animal and human being need water to live, plant जाड रहेगा, animal जानवर रहेगा, और human being, human being बोलेंगे तो कोणे, इंसान लोग, वो लोको भी पानी का जर्रत पड़ती है, वो लोग भी पानी नहीं रहेगा, तो जिंदा नहीं रहेपाएंगे, अभी देखो अपने को नाने का, कपड़ा दोने का, पीने का, सब के लिए पानी चाहिए रहेता है, animals को पीने के लिए पानी चाहिए रहेता है, और जाड में को भी तो अपने को पानी डालना पड़ रह है तबी वो फूल सब देगा नई तो सुख जाता है water is needed for many things humans need water throughout the day we drink water as it helps in digestion अपने को दीन बर पानी चाहिए रेता है सुबे सुबे उटेंगे तो अपने को ब्रस करने का मुद ओने का उसके बाद नाने के लिए भी चाहिए रेता है उसके बाद में खाना बनाने में भी पा पानी पीएंगे वो पानी अपने को अपना खाना काते है उसका digestion होने के लिए अपने का आजम होने के लिए पानी का जर्रत रेता है it also cleans our body वो अपना सरीर को भी clean करता है the uses of water पानी का uses कहा कहा है water has many uses besides wringing we use water for bathing and washing it is also used in cooking and cleaning vegetable पीने का छोड़के नाने में कपडा दोने में washing में दोने में भी पानी यूस होती है और खाना बनाने का vegetable सबजी सब दोने के लिए भी यूस होती है just like us animals to drink water animals को भी पीने का पानी चाहिए they to take bath to stay cool in hot weather animals लोग क्यों नाते है वोलो को सरीर को घर्मी से बचाने के लिए नहाते है plants to need water to stay alive and grow plants को जाड को क्यों पानी चाहिए जिंदा रेने के लिए और बड़ा होने के लिए so one should not waste water or make it daddy पानी को गंदा नहीं करने का है और waste भी नहीं करने का है कितना पानी चाहिए उतना यूज करने का है अब यह next देखो sources of water the main source of water is rain water after the rains all the rivers, lakes and ponds fill up with water this water from rivers, lakes and ponds is not clean to drink we cannot drink it directly देखो बारिस हो रही है इदर picture दिया है अब यह बारिस का पानी तलाब में नदी में सब जाके पानी जमा हो जाती है फिर उसी पेसे अपने को यूज करना पड़ता है लेकिन तलाब और lakes का पानी clean नहीं रहता है उसको direct पी नहीं सकते है उसको filter करके अपने को पीना पड़ रहा है rain water also seeps below the ground this water is obtained from a well we can see wells in rural areas कैसे गाउं एरिया रहेगा वहाँ अपने को पानी कुवे में से भी मिलता है कैसे बारिस का पानी अपना ground तर्थी पे जाके जमा हो जाती है वो पानी उसी में से निकल के अपने यूज करते है most of the earth is covered with water but not all this water can be used मतलम एर्थ में कितना तीन में से दो पार्ट में तो पूरा पानी जमा रहता है लेकिन पूरा पानी अपनी यूज नहीं कर सकते है कैसे समुंदर का पानी रहता है वो अपने को यूज नहीं होती है क्यों most of the earth water is found in the seas and ocean this water is salty salty मतलम वो कारा बानी है कारा बोलेगा तो नमक पानी है humans cannot consume salty water नमक पानी अपन पी नहीं सकते है समुंदर का पानी को direct पी नहीं सकते है